बेंगलुरु बैठक में क्या नीतीश लालू हो गए नाराज? बिना संयोजक बने लौटे नीतीश, लालू का सारा प्लान हुआ फेल। बेंगलुरु विपक्षी बैठक के रंग में भंग होता दिख रहा है। विपक्षी एकता के सूत्रधार और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बिना संयोजक बने ही Patna लौट चुके हैं। विपक्षी एकजुटता में शामिल दलों के बीच दही में जोरन का काम करने वाले उनके बड़े भाई और आरजेडी के सुप्रीमो लालू यादव भी उनके साथ लौटे हैं। नीतीश लालू के इस तरह खाली हाथ लौटने पर बिहार की सियासत में खलबली मच गई है। बड़ा सवाल यह है कि ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी नीतीश लालू नहीं दिखे। चार्टर प्लेन से यात्रा करने वाले नीतीश कुमार को विमान छूटने का भला कौन सा डर सता रहा था, यह भी एक बड़ा सवाल खड़ा कर गया है। बहरहाल विपक्षी एकता के अगुआ बने नीतीश लालू कहीं नाराज होकर तो Patna नहीं लौटे। नीतीश के खाली हाथ लौटने से लालू के सीक्रेट प्लान का क्या होगा, आइए समझते हैं विस्तार से इन बातों को। बेंगलुरु के ताज वेस्ट एंड होटल में बिहार के जदयू और आरजेडी समेत देश की तेईस पार्टियां शामिल हुई। बैठक के दौरान यूपीए का नाम बदलकर इंडिया रखा गया। कांग्रेस प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खड़गे ने ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इसकी घोषणा की, लेकिन नीतीश कुमार और लालू यादव और उनके बेटे तेजस्वी यादव घोषणा से पहले ही Patna के लिए निकल गए। Patna में हुई विपक्षी बैठक में इस बात की खबर जोर शोर से चली थी कि नीतीश को बेंगलुरु बैठक में संयोजक बना दिया जाएगा। संयोजक के सीधा देश का प्रधानमंत्री बनने का इतिहास भी खबरों में था। सीएम नीतीश इन खबरों से तो खुश थे ही, लालू यादव तेजस्वी यादव की खुशी सातवें आसमान पर थी। लेकिन एकाएक ऐसा क्या हो गया कि इन सबके सपनों पर पानी फिर गया, आइए समझते हैं। विपक्षी एकता के मिशन में अब कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी की एंट्री हो चुकी है। बेंगलुरु बैठक में कांग्रेस की पहल पर आठ और विपक्षी दलों को न्योता भेजा गया था और ये सभी शामिल भी हुए। पिछली बार Patna में हुई विपक्ष के बैठक में पंद्रह दलों के नेता मौजूद थे। मतलब साफ है, विपक्षी कुनबे को और बड़ा करने के लिए लड़ाई में कांग्रेस बाजी अपने पास ही रखना चाहती है। आज नीतीश के जिस संयोजक पद पर ताजपोशी की खबरें आ रही थी, कांग्रेस ने आठ और विपक्षी दलों को बुलाकर नीतीश को एक तरह से कंट्रोल करने का प्रयास किया है। आज खड़गे द्वारा की गई घोषणा में नीतीश का जिक्र कहीं नहीं होना इस ओर ही इशारा कर रहा है।
हालांकि नीतीश कुमार राजनीति के मझे खिलाड़ी है, कब कैसे कहां से क्या हासिल करना है ये वो बखूबी जानते हैं। हाँ, इतना ज़रूर है कि नीतीश की भूमिका विपक्षी एकता मिशन में जितनी बड़ी करके देखी गई थी वो झलक आज नहीं दिखी। आगे क्या खेला होता है यह देखना रोचक होगा। इतना तो कहा ही जा सकता है कि कांग्रेस की सक्रियता ने नीतीश के संयोजक बनने पर रोड़ा अटका दिया है। इसे समझ ही नीतीश, लालू और तेजस्वी तीनों Patna लौट चुके हैं। बिहार की सियासत में नीतीश के दिल्ली जाने की चर्चा हो, विपक्षी संयोजक बनने की बात हो या पीएम उम्मीदवारी की बात हो, सबसे ज़्यादा उत्साहित आरजेडी ही नजर आता है, जिसकी असली वजह क्या है यह हम आपको बताते हैं। दरअसल सीएम नीतीश ने सार्वजनिक मंच से यह ऐलान किया हुआ है कि 2025 का विधानसभा चुनाव तेजस्वी के नेतृत्व में ही महागठबंधन लड़ेगा। मतलब साफ है, सीएम नीतीश बिहार की गद्दी अब तेजस्वी को सौंप देंगे। जानकार बताते हैं कि नीतीश कोई कच्चे खिलाड़ी नहीं है कि यूं ही को ऐसी घोषणा कर दिए होंगे। इसके पीछे लालू की वो सहमति होगी जिसमें नीतीश अब राष्ट्रीय राजनीति में बड़ी भूमिका चाहते हैं। पीएम पद के सवाल पर यूं तो नीतीश कई बार कह चुके हैं कि उन्हें इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन जानकार बताते हैं कि नीतीश जैसे बड़े कद का नेता की इच्छा पीएम बनने की न हो, ये संभव नहीं है। वैसे भी वे कब क्या चाह ले कोई नहीं जानता। आज हुई विपक्षी बैठक से नीतीश का यूं लौट जाना तेजस्वी के सीएम बनने में रोड़ा अटका सकता है, क्योंकि दिल्ली और बिहार दोनों की राजनीति में खाली हाथ रह जाए ऐसा सोचना भी मूर्खता साबित हो सकता है। नरेंद्र मोदी के खिलाफ बन रहे विपक्षी एकजुटता में मनमाफिक भूमिका न मिलने पर वो बिहार की राजनीति में भी और ज़्यादा सक्रिय हो जाएंगे। जानकार ये भी बता रहे हैं उनके ऐसे टर्न से सबसे बड़ा सियासी असर लालू के प्लान पर पड़ सकता है। जी हाँ, ये प्लान है नीतीश के जगह तेजस्वी को बिहार का मुख्यमंत्री बनाना। बहरहाल राजनीति में कब क्या हो जाए कहा नहीं जा सकता। नीतीश कुमार लालू यादव का अगला कदम क्या होता है यह देखना दिलचस्प होगा। खैर, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लें। नीतीश कुमार को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।